केंद्री सरकार दुआरा लाई जा रहे हिट एंटरन कानून के खिलाफ पेट्रोल डीजल की डिलीवरी करनी वाले ट्रक ओपरेटर देश के अलग-अलग हिस्सों में हर्ताल कर रहे हैं जिसकी वज़से आम लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है रुध्याना और इन दौर से कुछ ऐसी ही तस्वीरे सामने आ रहे हैं जिनमें पेट्रोल पंप पर लोगों की भारी भीड देखी जा सकती है लोग लंबी लाईनी लगा कर पेट्रोल और डीजल डलबा रहे हैं पेट्रोल पंप संचालकों का क्या कहना है सुनें पेट्रोल पंप से लग रहे हैं उस आप से मुश्किल पर आदा हंटा में जिमां अब जब डीपो से चालू हो और दे रहा है वो जब तक हो इसका इस चालू होगी उसके बाद इस पर चालू होगा लोगों ने बताया कि वो अपनी गाड़ियों में ज्यादा पेट्रोल और डीजल डलबा रही है इसके साथ ही उन्होंने सरकार से मांग की है कि वो इस हर्थाल को जल से जल खत्म करवाई रसे आमजन को किसी तरह की कोई परिशानी ना हो पेट्रोल लेने आये थे क्या जवाब मिला अब यह नहीं पेट्रोल पम पर गुम आया दो पास पास के दो और यहां तक चोक में लेका आए पिर नहीं नहीं पाद्रों पाले यही बोल रहा है कि पेट्रोल खतम हो गया लाइन लग रही है कुछ-खुछ लोग जैसे पर आ लेकिन जो एसे लोग जो है वो जो पेचानते नहीं जिनकू उनको गोल रहा है कि लाइन हटाओ भागाओ सबको बगाओ और मैं किसे पेट्रों पर गुम के आगया अभी तब पेट्रोली नहीं है मैंने फुल कराया जी टैंक भी बिलकुल बिलकुल देना चाहिए जी यह मैं सबके लिए हो जाएगी जो हर्दार पर चलेगे कितना फरक पड़ेगा तो फरक पड़ेगा आपके लवाना पड़ेगा वह तो है यह लोग निक्सान तो होता ही है